Hello everyone, this is Utkarsh Shukla from UTKARSH EDUCATION. Hindi lectures for all exam series में, जिसके जरिए किसी भी एग्जाम में जो हिंदी सब्जेक्ट का पोर्शन है उसमें आपके नंबर अच्छे आ सकें, उसके लिए जो सीरीज चल रही है उसमें आज का लेक्चर है लावनी छंद। इससे पहले भी छंद के कई लेक्चर आ चुके हैं और आगे भी आएंगे। आज के इस छोटे से लेक्चर में हम एक छंद के बारे में पढ़ेंगे जिसको कहते हैं हम लावनी छंद। अगर अच्छे से कुछ समझ में आता है then please like my video and subscribe my YouTube channel. Notes जो हैं हर एग्जाम से संबंधित वो टेलीग्राम पे मिल जाएंगे आपको। टेलीग्राम चैनल का नाम भी उत्कर्ष एजुकेशन ही है, ठीक है। तो आइए अब बिना समय बर्बाद के पढ़ना शुरू करते हैं लावनी छंद। लावनी छंद एक सममात्रिक छंद है, मतलब कि छंद के जो भाग होते हैं उसमें जो एक पद है जो एक पूर्ण विराम से पहले आएगा उस पद में मात्राएं बराबर होती हैं। जैसे कि इस एक पद में मात्रा है 30 तो दूसरे पद में भी 30 ही मात्राएं होंगी। इस तरह से जब पदों में मात्राएं बराबर होती हैं तो उसे सममात्रिक छंद कहा जाता है। लावनी छंद भी इसी तरह का छंद है, ठीक है। अब आते हैं मात्रा से संबंधित एक बात। मात्रा गिनने के लिए नियम, छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और ऋ, ये मात्राएं जिसमें होंगी उसे एक मात्रा, लघु मात्रा, ह्रस्व मात्रा कहा जाएगा। इसके अलावा बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा, इनको दीर्घ मात्रा, दो मात्रा, गुरु मात्रा कहा जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा मात्रा गिनते वक्त आप। अब बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें की लावनी छंद से संबंधित, जो लावनी छंद के लिए हैं। लावनी छंद के जो एक पद है उसमें मात्रा होगी 30। जो एक पद में दो चरण में बटा होगा उसमें पहले चरण में यानी विषम चरण में, क्योंकि पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां, ये जो चरण होंगे ये विषम चरण बोले जाएंगे। तो विषम चरण में पहले चरण में मात्रा होगी 16, दूसरे चरण में सम चरण में मात्रा होगी 14। इस तरह से इनको मिलाकर एक पद में मात्रा बनेगी 30। और जो पद का अंत होगा, अंत वो या तो किसी बड़ी मात्रा के साथ होगा या दो छोटी मात्राओं के साथ होगा। जैसे कि यहां पद का अंत हो रहा है तो ये बड़ी मात्रा है तो यहां दो मात्रा होगी, यहां भी दो मात्रा होगी। इसी तरह से अगर और अंत होता तो दो एक साथ छोटी मात्राएं आती, जैसे यह है। अगर इससे अंत होता तो ये दो छोटी मात्राएं आती, या तो इससे अंत होता या अंत में एक बड़ी मात्रा आएगी।
हार जैसे शब्द है तो यहां दो मात्रा इधर है क्योंकि बड़ा मात्रा है और एक छोटा मात्रा है, तो अब अंत केवल एक छोटी मात्रा से हो रहा है, इसीलिए इस तरह का शब्द लावनी छंद के पद के अंत में कभी नहीं आएगा, इस तरह का शब्द कभी नहीं आएगा। अब आइए एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि लावनी छंद के बारे में क्या बात है। घर की रौनक होती बेटी, सर्व गुणों की खान यही, या सभी गुणों की खान यही, बेटी होती जान पिता की, है माँ का अभिमान यही। अब अगर भाई जिसको लड़कियों को भाई ये लिखना है ये लिख लेना, लड़कों को लिखना हो तो घर का रौनक होता बेटा, सर्व गुणों की खान यही, बेटा होता जान पिता की, है माँ का अभिमान यही, ये भी लिख सकते हो। लड़का लड़की आराम से अपने हिसाब से नोट कर लेना। तो अभी मात्राएं गिनना शुरू करते हैं। तो ये है पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण, चौथा चरण। तो ये विषम चरण में मात्राएं 16 होनी चाहिए और पद में मात्राएं 30 होनी चाहिए, सम चरण में मात्राएं 14 होनी चाहिए। ठीक है, तो 1 2 3 4 बड़ी मात्रा है 2, फिर से बड़ी मात्रा 2, फिर छोटी मात्राएं, बड़ी मात्रा, बड़ी मात्रा, बड़ी मात्रा, बड़ी मात्रा, आ ई उ री री, इनके अलावा सब देखो। अब जोड़ो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, तो इस तरह से 16 मात्राएं आ गई। ठीक है, सर्वगुणों की तो 1 2, जहां भी आधा आता है तो वहां दो मात्रा मानी जाती है। 1 2 2 2 1 1, तो अब जोड़िए इसको, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 2 14, तो 14 मात्राएं हो गई। इसी तरह से इसमें होगा 2 2 2 2 2 1 1 2 2 2 2 2 1 1 2 1 1। तो इस तरह से मात्राएं 16 14 16 14 क्रम में होती हैं। एक पद में मात्रा 30 होती है। लावनी छंद का अंत किसी बड़ी मात्रा, ह्रस्व गुरु मात्रा, दीर्घ मात्रा से या फिर दो छोटी मात्राओं, दो ह्रस्व मात्राओं, दो लघु मात्राओं से होता है। पद में मात्रा 30, चरण में मात्रा 16 14 16 14। लावनी छंद से संबंधित इतना ही याद रखना है। मात्रा गिनना प्रैक्टिस करो, किसी भी पैराग्राफ को उठाओ अखबार में, मात्राएं गिनो, समझ में ना आए मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछो, टेलीग्राम में पूछो, बिल्कुल बताऊंगा। आगे और भी इसी तरह से हिंदी के लेक्चर आते रहेंगे। उसके बाद गणित, विज्ञान, ऐसे ऐसे करके किसी भी एग्जाम के लिए एक प्रॉपर प्लेलिस्ट आपकी बना दी जाएगी, जिससे आप उसको देखिए और फिर कोई भी एग्जाम दीजिए, आपका काम हो जाएगा। Thank you very much. जय हिंद।